पत्री जीत के मधुर्वास दो और अपनी शीतन और सुल्वासों के समागम को महसूस करे अपनी धीपर मेरे प्यार दोश्टर इस उजा का प्रहे अपनी अंदर निरंतर होने में बिना रुके बिना थके अगले दस मिनित तक ध्यान ध्यान और ध्यान ना कुछ शुच ना कुछ रचान बहुत सी सुन्दर ध्यान करें हैं हमसक इस उजा को महसूस करें मेरे प्यार दोश्टर अॉप बहुत सी स्थन्दर झाल झाल देह कर जाए इस धान के गंडा में इस धान के साजर में इस धान के महा साजर में जो हो रहा है वो होने बे। जो जा रहा है उसे जाने बे। जो बहे रहा है, इसमें बहे, इस फ्लो में रहे तो यह अपनी आखे नाथ हो लिए और इस शक्ती शाली उरजा पर अपने शरीर के हर गण, हर सेल, अपनी पूरे अस्तित्र में इसको महसूस करें, मेरा प्रारे दोस्ते प्राइब गॢळ बहे था करे को महसूस का भारत है, इस वर अपनी के रहे हो में तहसे बहे शरीर सम्तित्र में वार्द आदेया काइ़ उन्यु न vedो, आदे़ सus हो यहासे नाज़े लिए मुंबई अब से आप के लिए माया नगरी नहीं ध्यान की नगरी है ने रचार दोस्ता इस सुंदर सक्चाई की अनुदोते अपने भीटर करें मुंबई एक ध्यान नगरी शाकाहार की नगरी ध्यान जगत की नगरी अफ्य पाच मेंट कोई भी अपने आपने नहीं देले है अपने अंदर आती विश्वास और बहारचाती विश्वास के साथ इस संपूल ब्रह्मार के साथ एक हो जाएंगे मेरे प्यारे दोस्ते करता है करता है दोस्ते करता है और झाल झाल इस रख आप ये शरीद नहीं है नाप इसी के धाई हैं न देहें न पती हैं न पती हैं न माहीं न पता आप खेवल और खेवल एक उजाना के हैं शक्ती का स्प्रोट हैं आप प्राण हैं इस प्राण की एनर्जी को इस सोस एनर्जी को अपने धीतर की सचाई की एनर्जी को अपने धीतर में असूस करते रहें आखी दो मिनित कोई भी आखे ने खोलें अफने धीतर की एनर्जी का स्ट्रोट हैं झाल झाल आखी एक मिनट कोई भी अपनी आखे नाखे ले बहुत ही खुप्सरत है जो भी हो रहा है होने दे जो जा रहा है जाने दे आखी एक मिनट इस अद्धुप उर्जा को अपने पूरे अस्तित्र है अपनी सच्चाई में अपनी शांती में समाहित करने पुप्सरत है, हो रहा है रहा है कि में ते I हुप्सरत dad दस सेकंड, आखे दस सेकंड, कोई भी अपनी आखे ना खोले जब तक मैंना बोल, दस, नौ, आठ, साथ, छे, पांच, चार, तीन, दो, एक, सभी लोग बिना अपनी आखे खोले हुए, अपने हाथों की हतेलियों को अपनी आखों पे रखेंगे, रगड़ेंगे नहीं हाथ अपने, बिना अपने हाथ रगड़े हुए, अपनी हतेलियों को, उंगलियों को नहीं, हतेलियों को अपनी आखों पे रखेंगे, इस उर्जा को कुछ सेकेंड तक जब तक ना मैं बूलू, हाथ कोई नहीं हटाएगा अपनी आखों से, इस उर्जा को अपने भीतर जाने दे, इस दिव्य उर्जा को, पाँच, चार, तीन, दो, एक, शुन्य, अब धीरे धीरे करके इस धान की अवस्था से बाह आए, और जब भी आप रेडी हों, अपनी आखें धीरे धीरे करके खोले, और अब इस अध्भु ध्यान के लिए, तालिया, अपने लिए तालिया, और जोर से, और जोर से, ध्यान में अभी जितनी उर्जा लिए, उतनी जोर से अभी तालिया मजाने, और एक बार, तालिय को बन करते हैं एक बारी इससे पहले कि आज मैं परी जी को वापस से माइक दूँ और वो इस प्रोग्राम को और आगे लेके जाएं और हमें बहुत प्यारी प्यारी बाते बताएं मेरे साथ साथ जो मैं बोलूंगी जोर से जैसे उरी में हाउस दर जोज बोल के उसने यह सर बोला था न उतने लेभिल के जोश से अभी जो मैं बोलूंगी वो साथ में सभी बोलेंगे ready है? ready है? जे ध्यान जगत जे ध्यान जगत जे शा कहां जगत जे शा कहां जगत जे मुंबई का पिरमिट जगत और जोर से सुनाई नहीं दिया जे मुंबई का पिरमिट ध्यान जगत जे पिरमिट ध्यान जगत ज्याद कि यह जो फॉली ए आद ने जो चाहते हैं चाहते हैं लग जब लोग उन्टता करते थे किसी भी घान का तो उन्डाय की रहता था कि जतना जोज भर सकते हैं से जोज साथ अब में वापस अर ए अ कारिक्रम परीजे के हाथ में देती हुआ जब हम ध्यान करते हैं, क्या होता है? पहली फर्स्ट स्टेप, ध्यान में, हमारे चक्रा से, सहस्रार से, कॉस्मिक एनर्जी आती है, प्राणा कब आती है, जब हमारी माइंड शून्य होती है आप बोलते होंगे, परी, मेरे तो बहुत सारे विचार आ रहे है दूसरी माई है? ओके? जलो, ओके बहुत सारे विचार आ रहे है, परी, क्या करूं मैं? कॉस्मिक एनर्जी आ रही है की नहीं? पता नहीं जल रहा है हमारे अगर 50 विचार आए, थोट आए, मैंड बे तो विचार आएंगे, मैंड है तो आएंगे वो तो सहज है जब विचार आएंगे, आज आप ध्यान करेंगे तो 50 विचार आएंगे कल 49 विचार आएंगे एक-एक विचार के बीच में जो स्पेस है वो बढ़ते जाता है वो है स्टिलनेस जब हम स्टिलनेस की बात करते हैं आप देखिए ब्रीथ करते हैं हम inhale और exhale कीजेए inhale exhale inhale और exhale के बीच में जो क्षण का जो समय है वो स्टिलनेस है जब हम ध्यान करते हैं जैसे जैसे विचार कम होते जाते हैं वैसे वैसे हमारा श्वास यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से इधर तक आ जाता है आपको पता ही नहीं चलता कि आप श्वास ले रहे हो कि ने, होता है मैं, मतलब वो जो एक सेकेंड का भी ख्षण हो, आप कॉस्मिक एनरजी ले रहे हो, वो ख्षण में, वो स्टिलनेस में, मतलब आप विचार भी हो हर एक ध्यान, हर एक 10 मिनिट का ध्यान, एक मिनिट का ध्यान, आपका ब्रेन, आपकी शक्ति, आपकी उर्जा को चेंज कर रहा है, हर एक ध्यान important है, जितने भी विचार हो, experience आये ना आये, उसके बारे में आज बात करेंगे, हर एक ध्यान आपको shift क कर रहा है, आपको change कर रहा है, कोई ध्यान waste नहीं होता है, कभी waste नहीं होता है, तो जब उर्जा आती है, cosmic energy आती है, तब हमारी third eye, माले pineal gland बोलते हैं, वो activate होता है, हम सब के पास है, जैसे शिव जी के पास है, हम सब के पास है, क्योंकि हम शिव है, हम भगवान है, हम सब के पास है, वो already inbuilt hardware है, पर software नहीं है activate करने को, hardware तो है, सब के पास, पर software नहीं है, कैसे activate garage में, garage में, गाड़ी तो है, फरारी तो है, पर चाबी नहीं है, कैसे start करना है, कैसे चलाना है, वो नहीं पता, पर गाड़ी तो है हमारे पास, हम सब लेके बैटे हमारे घर में ही फरारी है धूरने लगते हैं बाहर कहा है फरारी, कहा है फरारी ओ तुमारे पास है, मैं आऊंगा चलो पर फरारी तो घर पे ही है वो है आपका श्वास यह जो हम abundance, happiness जो भी नाम दे हम हम सब के पास है पर उसका definition मालूम नहीं हमको हम सोचते एक बड़ा घर abundance है एक जॉब मिलना, एक टाइटल मिलना abundance है एक successful businessman बनना abundance है शादी होना abundance है, बच्चे पैदा एक लड़की का शादी होना abundance है बच्चे पैदा करना abundance है, मा बना हम अलग-अलग success का अलग-अलग definition देते जा रहे हम success क्या है, किसी को नहीं मालो happiness क्या है, हम डूनते रहते हैं अभी हम घाटकों पर से आ रहे हम वहाँ पे sign home is your happiness बोलके लिखा हुआ था, वो घर का, वो रियल्टर का, वो आड था home is your happiness घर आपका खुशी है, घर में आपका खुशी है अगर घर में खुशी है तो कितने लोग घर से भागने का सोचते नहीं है कितने लोग बड़े घर का खुशने, वो सोचते नहीं है हम सब सोथे बड़ा घर, उदर घर, ये शहर, अमेरिका में है उदर आएंगे तो शायद खुशी रहेगी पर खुशी कहा है खुशी है आपकी सोच में जब आप एक safe feel करते हो अगर आप इदर safe feel करते हो अगर आप आपकी तरह रह सकते हो आराम है अभी, घर आये तो आरा है अभी आप ऐसा आराम feel कर सकते हो जहाँ safe, ये मेरा safe house है वो जगह आपको खुशी देती है, हाँ कि नहीं किसी और घर के जाते है तो ये मास्क लगाके जाते हैं, हाँ जी हाँ जी हाँ बहुत बढ़िया खाना है तो ये मास्क जब लगाते रहते हैं मैं परी नहीं कुछ और बन रही हूँ, मैं एक बहु बन रही हूँ, मैं एक बेटी बन रही हूँ, मैं एक टीचर बन रही हूँ, कुछ और बन रही हूँ, मैं हूँ ही नहीं, मैं कुछ और बाते कर रही हूँ जो उनको छीला जी को फ्लीस करने, छीला जी आपका घर कितना तो हम ये मास्क लगाके बैठ रहे हैं, बच्पन ते दिखाया गया हमको, सबको कुछ करना है, सबके सबका सुनना है, मास्क लगाते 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 परी को ने तो भूली गई मैं, परी को क्या चाहिए नहीं पता, मैं एक ध्यानी के घर में पैदा हुई थी, हाइद्रबाद से हूँ मैं, वहीं पैदा हुई, वहीं पैदा हुई, वहीं पर बड़ी हुई, मेरे फादर एक अलगी आत्मी थे, पागल थे, ध्यान के पीछे, बुद्ध बन, लोगों को बुद्ध बनाने चले थे, जॉब छोड़के, हमारे घर में मैं एक ब्रामिन फैमिली से बिलॉंग करती थी, वो फैमिली में क्या है, पूजा करना है, एडुकेशन चाहिए, पढ़ाई लिखाई में बहुत नंबर बन होना चाहिए, डॉक्टर या इंजिनेर, और कोई आप्शन ही नहीं है, मैं भी एक इंजिनेरिंग ही पड़ियों, करना है, इस फैमिली से मेरे पादर आये है, बहुत ही ताधार और मिडिल क्लस्ट फैमिली, कोई स्पेशल ने, और वो एक दिन कहें कि उनका जब, वो जब एनलाइटेन हुए, 1979 में, तब उन्होंने डिसाइड कर लिया कि चलो मैं ध्यान सि इसा ध्यान आना पाना सकी, यही ध्यान है, यही सच्छे, यही तिखाने वाला हूँ, चल पड़े, बैग लेके अपना प्लूट बैग, चल पड़े, बस लोगों को बुलाने, ड्राइवर आजाओ, वो आजाओ, बैठो, ध्यान करो, और मैं यही सीखते आई हूँ कि, हमा शाय करते हैं, हम मास्टर हैं, यही मैं सीखते आई हूँ, यही मैंने सीखा और को सीखा ही नहीं, कभी बंदिर नहीं गई, मंदिर जाती तो क्या करती हूँ, ध्यान, यही सिखाया गया कि हर एक परसेन बुद्ध है, हर एक को अपना नॉलेग शेयर करना है, बस मेरा पूर बच्पन मैं बैठी थी, experience बताओ, मैडम को, experience बताओ, मैं सोचते यह क्या है, क्यूं मैं अपना experience बताओ, मैं नहीं बताती, जब मेरा teenage आ गया, तब मैं थोड़ा rebel हो गई, क्यूं बताओ मैं experience, मुझे तो party करना है, friends के साथ रहना है, यह क्या ध्यान व्यान, सब सीखा है मैं उसी में पैदा हुई, पर फिर भी, उससे अलावा और कोई दुनिया देखा ही नहीं है, सुबह से रात तक हमारा dinner table पे discussion है, तुमारा past life क्या है, मेरी kundalini activate हो गई, यह experience है, यह दुनिया देखा मैंने, उसमें ऐसा हो रहा है, यही discussion सुबह शाम, तो यह मेरी normal life है, इस से मैं, पर मैं मुझे लगा, मेरी दोस्तों को देखे, चाहिए कुछ और भी है, you know, grass is greener on the other side, मुझे लगा कुछ और है, क्यूंकि वो time पे जब शुरू हुआ है, तब वो बस में गुमते थे, गाओं गाओं जाते थे, कोई सुना नहीं गाओं वो जाते थे, पता नहीं, बस में, ट्रेन में, बैटने का जगा नहीं होता था कभी, कभी लोग नहीं आते थे, बस बैठे रहते थे, फ्लूट लेके, एक बंदा शायद आ गया थे, आरे आओ, आओ, कब, बैठो, एक बंदा हो, दस हजार हो, बीस हो, एक ही पैशन के साथ वो सिखा दे थे, क्यूं सिखा दे थे, समझ में नहीं आता था वो time पे, तो ऐसा उनकी जिन्दगी शुरू हुई थे, तब मैंने वोई देखा था, मुझे लगा, अरे यार, यह ज्यान में पैसा नहीं है, यह क्या है, मेरे अंकल सब सक्सेस, अमेरिका सब जा रहे है, वो लोग समझ रहे हैं कि वो सक्सेस है, मेरे फादर क्या कर रहे है अपनी जिन्दगी से के साथ, तो उन्होंने क्या किया, उनको मुझे यह मेडिटेशन की चंगुल, क्या बोलता है, चंगुल, दे बहार निकालना था, मेरे अंकल, मेरे फादर के ब्रदर, जो अमेरिका में रहते हैं, वो एक साइंटिस्ट है, बहुत लॉजिकल आत्मी, बहुत इंटेलिजेंट आत्मी होंग कॉंग में मेडिा निकल इंजिनीरिंग का अमेरिका में बैठे, उनको लगा कि मेरे फादर के पास पैसे ने, कैसे पढ़ाएंगे बच्ची को, तो उन्होंने कहा मैं इसको पढ़ाऊंगा, मेरे को बोला, तू एमेरिका आजा, उनको लगा कि मैं प्यासे मैं से पीस पे कर दिया मेरे अंकल ने मैं चली गए यूए और फिर उदर मैंने देखा कि शायद थोड़ा मुझे confusion आया शायद यह है सच सक्सेस का definition change होते गया मेरे लिए हैं पर मैंने स्च सक्सेस है एक अच्छा अपने पैरों पे रहना क्यूं कसी को जाके मांगना है क्यूंकि पूरी सिंधी के अगर मेरी पड़ाई हुई थे कोई आके पैसा दिया तो मैं स्कूल कहीं कोई आके खाना दिया तो मेरे घर में हमारे गढ़ में खाना था ऐसा ही मैं बड़ी हुई तो मैं जब देखा मैंने देखा तो हाँ थोड़ा चलो अभी successful बनना है तो मेरा definition change हो गया क्या था corporate jobs लेना है अभी engineering हाइदरबाद से हूँ engineering यह option है उसके बाद master उसके बाद corporate job उसके बाद जो भी positions है team lead, manager जो भी होगा success बना है, घर लेना है यह जो हमारे ने map बना दिया मैंने सुचा होई success है मेरे लिए चलो चलते है जो मैं चल पड़ी उसके उपर और इस दो round मैं भूल गई की मैं मेरी जो reality मैं मैं खुद create करती हो, हम energy है यह सारी जो बाते मैं धीरे धीरे भूलते आई हो और मैं यह सोचने लग गई की आरे यार इदर दुनिया में रहना है तो बहुत मुश्किल है बहुत कुछ करना पड़ता है इदर यह सारी बाते यूएस में रहना है मतलब वीजा आप सब भी जानते होंगे यह सारे स्टोरी वीजा चाहिए, जॉब चाहिए, पैसा चाहिए उस पे लग गई और इन दोरान मैं कहीं न कहीं अपनी खुश नहीं रहती थी दोस्तों के साथ मिलती थी पर खुशी नहीं होती थी वो बाते करते थे हैं पर खाने के बारे में पॉलिटेक्स या मूवीज यही तो बाते होती हैं हमारे खुशी नहीं मिलती थी मैं सोचती रह गई क्या हो रहा है इग्नोर करती थी चलो यह पदा ने चलो पैसे मिल रहा है अच्छा है अच्छा हो रहा है चलते है चलते है चलते है इग्नोर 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 जैसे गाड़ी में इंडिकेटर्स होते हैं न यह कम हो गया, प्रेशर कम हो गया रिसेट, रिसेट, चलो, जाओ, जाओ, इस ओके, चलो, चलो वैसे ही चलते गए उसके बाद फिजिकल प्रॉब्लम्स आते गए थायरॉइड प्रॉब्लम, माइग्रेन प्रॉब्लम्, शूल्डर पेन बहुत सारे प्रॉब्लम्स, कभी थे ही नहीं, सब आ गए फिर भी मैं इग्नोर इग्नोर, इग्नोर कैसे अभी, अभी छुटी लिया तो काम पे एफोर्ड नहीं कर सकते काम पे तो जाना पड़ेगा बीमार होना एफोर्ड नहीं कर सकते दवाई लो, रोस टैलिनॉल बोलके एक सरदर्द का दवाई होता था उदर रोस पिपर्मिंड की तरह लेती थी मैं बस गाड़ी चलाना है किसी भी तरह, रुकना नहीं है रुके तो पता नहीं कोई और आगे चला जाएगा चलाना है गाड़ी किसी भी तरह मेकप लगा लो टाबलेट ले लो चलो यही तो देखती है दुनिया, और क्या देखती है बस यही किया है इसके बाद जब एक वक्त आया जब कम्प्लीट रॉक बॉटम तब मैंने रियलाइज किया कि यार यह कहां आगे मैं अभी इससे नीचे तो मैं गिर नहीं सकती उपर ही आना है हम अपनी फैमिली को ब्लेम करना ऐसा है वैसा है अगर एक और्गनाइजेशन में है तो उनके वज़े से ऐसा हो रहा है हमें यह नहीं कर पा रहे है या वर्त हुमें है तो मेरी बॉस ऐसा है कोवर कर रहे है बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है हम बस ब्लेम करना कंप्लेन करने से क्या करते हैं हम अपनी आपको तसली दे रहे हम सब कुछ कर रहे है पर ऐसा है दुनिया तो हो नहीं पा रहा एक्स्क्यूजस क्योंकि हमारी जो अंदर का जो भाई है अम उसको मिलने रहे है तो मैंने उस दिन डिसाइड कर लिया कि मैं अपनी लाइफ मुझे मैं जानती हूं कि मैं अपनी लाइफ कुछ क्रेट करती हूं पर वो वक्त आ गया कि मैं जो भी मैंने बच्चपन से सीखा है देखा है अभी उसको अपलाई करना है consciously तब तक तो हो रहा था पता ही नहीं था कैसे हो रहा था travel कर रही थी पैसा कभी बच्चपन से सब मिल रहा था किसी की कमी नहीं थी मतलब मुझे समझ में आया कि फिर मेरी जो success की definition change होते आये समझ में आया कि पैसों से success नहीं है क्योंकि मैं बच्चपन में तो बहुत कुछ थी बिना पैसों के तो मतलब पैसा success नहीं है, पैसा happiness नहीं है, पैसा ये सब नहीं है, क्योंकि घर था husband था, सब था, मतलब happiness, मतलब वो क्या मुलते, fulfillment, contentment वो नहीं था, तो वो सब भी वो नहीं है, तो क्या है abundance क्या है तो ये मैं जानने के लिए मेरी खुद की journey शुरू हुए आज मैं यहाँ पे बैठी हूँ इनकी पत्रीची की बेटी बनके नहीं बैठी हूँ, अगर बेटी बनके बैठी होती तो मैं पैसे से मैं आती ही नहीं हूँ, दूर भाग जाती यहाँ पे हूँ क्यूंकि मैं एक पिरमिड मास्टर हूँ यहाँ पे हूँ क्यूंकि मैं जानती हूँ कि सबसे बड़ा सत्य यही है कि आना पाना सत्य है, इससे अलावा कुछ है ही नहीं इसलिए मैं यहाँ पुर्णे कोई लेगेसी बढ़ाने नहीं आई हूँ मैं, बस मैरी जो सच है मैं आपको share करने आई हूँ यह किसी का राज नहीं है बढ़ाने के लिए कोई king नहीं है, queen नहीं हम सब kings है हम सब दोस्त है, friends है यही मैं आपको कोई teach करने भी नहीं आई है, बस share करने आई हूँ मैं कौन होती है आपको टीच करने वाली बस मेरी जो experience है जो मैंने सीखा मैं बस आपके ताँ share कर रहे हूँ तो उस दिन जब मैंने decide किया तब मैंने लिख दिया मैं अपने life को change बतलब decision ले लिया मैंने yes हो गया जो हो गया हो गया अब मेरी chapter change होने वाली है एक नए research में दबाने वाली हूँ मैंने decision ले लिया जैसे मेरे father ने ले लिया उस दिन कि मैं ध्यान सिखाऊंगा कुछ ने पता कैसे करूंगे क्या करेंगे कैसे होगा no idea पर करना है change करना है तो उस दिन मैं quantum physics, energy इन सब के बारे में पढ़ना शुरू किया, workshops लिया, different meditations किया, क्योंकि मुझे पता नहीं तो क्यों पत्री जी या क्यों father यही खलते हैं, क्यों आना पाना सती कहते हैं, क्यों pyramid energy कह रहे हैं, मुझे जानना था, क्योंकि मैं उनको questions पूछते रहती हूँ, क्या हुआ अगर उन्होंने non-mitch कहा, तो मत खाओ, क्यों सबको सिखाना है हमको, अगर मैं ने करती तो ठीक है ना, क्यों सबको जाके सिखाना है, यह सारे questions है, एक time था मेरे अंदर confidence भी नहीं था कि मैं ध्यान सिखाओ कि सिखाओ, वहाँ की story बता रही हूँ, जब कोई confidence नहीं था, तो जब दब जाके मुझे समझ में आई है, कि हम सब एक source से आते हैं, जहां पे ना कोई सच है, ना जूट, ना कोई रात है, ना कोई दिन, बस सिर्फ consciousness, सिर्फ awareness होती है, हम सब वहीं से आए हैं, और different, पहले ध्वनी आई, इसलिए हम क्या कहते हैं, शुरुष्टी की जो मूल क्या है, ओम, कहते हैं न, जो Bible में कहते हैं, I am, I am that I am, I am God, यह जो शब्द है, पहले यह हुआ, this is God, कहते हैं Bible में, तो जो source है, वहाँ से ध्वनी आई, ध्वनी से आई है, geometry, sacred geometry कहते हैं, और उससे आई हैं, जो mandalas हम देखते रहते हैं, इतनी शक्ती होती है, घर में लगाते हैं श्री यंत्र, मरकबा, बहुत सारे, और उससे आई है matter, physical world, जो हम मैसूस कर रहें, जो हम सुन पा रहें, जो देख, light, यह सारा जो है, energy है, हर चीज energy है, sound, light, और जो हम मैसूस कर रहें, तब energy है, और इस धरती में यह है, यह 3D matrix में क्या है, duality है, duality मतलब क्या है, रात और दिन, male female, सच और जूट, light and evil, darkness, light नहीं यह तो रात नहीं है, रात नहीं यह तो दिन नहीं है, एक creation के लिए male female की जरूरत है, मतलब duality, इस game में हम यह खुद हमने, यह शुरुष्टी हम खुद create किये है, हम सब ने, we are co-creators, हम सब यह source से आए, source के पास ही जाएंगे, we come from abundance, we go back to abundance, we are abundant, कभी लाक से हम आई ही नहीं, पर जब इस शुरुष्टी में आई, इस game का यह है, अगर game में survival, यहाँ पर animals है, तब है, जैसे रात और दिन है, तो survival चाहिए, survival के लिए हमारे पास एक brain है, reptilian brain बोलते है उसको, जो जानवर के पास भी है, survival के लिए, अगर share आए, तो मुझे मारना पड़ेगा share को, और मुझे safe होना पड़ेगा, तो यह जो दिया है, इस चीज़ को, डर ज़रूरत है, अगर डर ने, तो बच्चा भी जाके fire में, हाथ लगा देगा, हम कहते हैं कि fire में मत जाओ, तो डर भी ज़रूरत है, हमको यह body को जिन्दा रखने के लिए, पर जैसे जैसे evolution जाते आ रहा है, तब भगवान भी हमारे धर्टी पे आए, कौन भगवान, शिव जी, कृष्ण जी, राम जी, यह सारे भगवान कौन है, हम जहां से आए है, वही से आए है, जिस dimension से आए, जिस density, आए से आए है, वही से आए है वो भी, पर वो टाइम पे भगवान और human beings साथ साथ चलते थे, और हमें सिखाने आए कि हम भगवान हैं, भूल मत, सीखो, जागो, पर हमने क्या किया दीरे-दीरे, टेंपल बना दिया, पूजा करने लगया, आप ग्रेटों हम इदर है, वो सीख तो छोड़ दिया, पर मेरे घर का मंदर देखा आपने, क्या सजाय मेरे कृष्ण जी को, है ना जी, क्रिष्ण भगवान को, उनको सजाने में लग गये, पूरी-पूरी धुष्टी, वो क्या कहे, वो क्या बोलके गये, वो तो किसी को सुनना ही नहीं है, सच को सुनना नहीं है, जो जूट खूपसूरत एक ठाली में परोसा जाये, तो सच क्यों सुनना, इतना कड़वा है तो, क्योंकि ये कन्वीनियंट है, आसान एक डर को फेस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने पावर दे दिया, कोई है भगवान देखेगा हमको, हम क्यों कुछ करना है, आपको देख लेगा, हमने पावर को हमने दे दिया, धीरे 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 तीन जब, कैसे आपको तीन चीज़ बताती हूँ, जब हम बच्चपन से बड़े होते हैं घर में, तो पहले हमारे मापाप अथौरिटेटर है, अगर मैं, मेरी बच्ची आती है, मॉम चॉकलेट चाहिए, और फिर आती है, आइसक्रीम चाहिए, तो मैं बोलता हूँ, एक चूज करो, चॉकलेट या आइसक्रीम दोनों ने, पर अगर वो रियली चाहती है, तो उसको दोनों मिल सकते हैं, पर मैंने डिसाइड किया कि उसको एक ही देना है, मतलब एक बच्ची को एक अथॉरिटेटव फिगर, मतलब मॉम के पास पावर है, मुझे जो चाहिए, वो मॉम से तुरू मिलेगा, तो वो आके बोलिक, पहले इतनी वो शानी हैं, चार साल की, वो आके मेरे को किस देती है, अच्छे से भेव करती है, और फिर ममा, प्लीज आइस्क्रीम, तो पहले वो बैग करती है, प्लीज, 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 मैं दिखे, ओके बेटा, चालो, दे देते हैं, आइस्क्रीम देते हैं, अगर मैंने नहीं दिया तो मेरा बेटा साथ साल का है वो क्या करता है आज मैं अपना प्लेरूम क्लीन करूंगा तो केन आइगेट आइसक्रीम मतलब वो मेरे से बारगेनिंग कर रहा है आज सो कोकनट डालेंगे तो मेरा आज मैं डोनेशन करूंगा तो मेरा काम कर दो भगवान है ना तेजल तो नेक्स हो रहा है बारगेनिंग गेम हो रहा है क्यूंकि बचपन से हमने अथॉरिटेटिव माब आपको देखा है बड़े हुने के बाद कोन है अथोरिटेटर? भगवान तो हमारे बच्चपन से वो एक सिस्टम हमारे दिमाग में आ गया कि कोई है हमको देने वाला अगर उसको खुश किया तो हमको मिलेगा तो यह जो प्रोसेस से बच्चपन से शुरू हो गया तो सेकिंड हो गया बारगे नहीं तो थर्ड आके बोलता है अगर मैंने अभी भी नहीं सुनी तो क्या करेगा? मेरी बच्ची जो भी मिले वो फेक के मैं स्कूल नहीं जाती, मैं यह नहीं करती जा, I am not doing this, मेरे को threaten करती है, भगवान को बोलते मैं मंदिन नहीं आउंगा अभी, तुम पर बिलीफ नहीं करूंगा अभी हम threaten करने चले जाते हैं भगवान को, correct? तो तीन चीज कर पहरे हैं, back करते हैं, नहीं हुआ, bargaining चुरू हो जाएगा भगवान के साथ bargaining काम नहीं हुआ, तो threaten करते हैं, यह नहीं करूंगा, वो नहीं करूंगा, मैं बिली भी नहीं करूंगा इतने दिन मैंने cigarette और डारू नहीं पिया, cancer आ गया, भगवान तुने क्या किया? अब मैं सब छोड़के चले जाओंगा, cigarette पीने, सब गलत काम करूंगा तो threatening में आ जाते हैं, तो हमने क्या सूचा कि एक जो authoritative figure है, उसको फूच करने से, हमें जो चाहिए वो मिल जाएगा यह हमने दिमाग में हमें, यह जो system है, बच्पन से सिखाये गया, school बेग, teacher को फूच किया तो friend branch, ने तो बाहर first grade है तो अच्छा treat करना है, fail हुआ तो बाहर religion में अच्छा आके रोज पूचा करते हैं तो पूच्छा करते हैं तो पूच्छा मिलेगा क्या आएगा, promotion मिलेगा, शादी होगा, वीजा आएगा अगर नहीं किया तो पाप मिलेगा पाप में क्या होता है, tragedy, cancer आना कोई health problem आए कुछ भी हो तो बाड कर्मा है, हमने religion भी सिखा दिया ये पाप और पूच्छा किया तो society के तरह अच्छा किया तो पूच्छा मिलेगा, नहीं तो पाप मिलेगा तो education system, हमारी जो religion, हमारे घर में, हमारी movies भी तो यही दिखा देते तो ये सब देख के हम और क्या सोचेंगे, ये तो सोचेंगे, ये तो बड़ नॉर्मल है कि मुझे जूखना है, करना है, कोई सेव करने वाला चाहिए हमको, अच्छे करो करो, donation करो माप आपको देखना है, क्योंकि माप आपको देखने हैं ते पूर्णिय मिलेगा ये सारी जो चीज़े है, कुछ मिलना, मिलेगा, कुछ चाहिए, उस भावना से हम करते आए जो success को इस तरीका का नाम दे दिया, हमने, एक status symbol बना दिया, एक घर बना दिया, एक गाड़ी बना दिया हम different definitions एग माँ को एक बच्चा खाना खाए, वो success बन गया different definitions देने लग गए, और तो हम confused हो गए, ये क्या है, क्या करने थे हम भागने लगए, चलो ये भी करते, ये भी करते, चलो मिल जाएगा क्या है, क्या करें तो अच्छा हमें happiness मिलेगा, abundance मिलेगा abundance एक ऐसी creative energy है, जो source से आता है जब वो energy flow होती है, जब हम वो window open कर लेते हैं, तो आपको जो चाहिए वो आप पा सकते हैं, क्यूंकि आप भगवान हो, you are the powerful creator इससे अलावा और कोई सत्य नहीं है, हम सब शरीर नहीं है, हम शरीर में आएं है ये चहरा मैं नहीं हूँ, ये चहरा परी का है मैं बस ये शरीर को, ये शरीर भी मेरा नहीं है, धर्टी का है ये ये हमारी temple क्यों कहते है, क्योंकि ये धर्टी से आता है, धर्टी के पास ही जाएगा न, शरीर तो इस शरीर में आई हूँ, एक experience के लिए, एक human experience के लिए, क्योंकि मैं भगवान हूँ मैं वो source से आई हूँ, इधर आके हम एक different, जैसे एक white light, एक prison में रखने से rainbow colors बन जाता है हम सारे एक एक color है, हम सब एक है, पर हम सब unique भी है सर आपका नाम, प्रशान सर, प्रशान सर और मैं एक हूँ, एक है, पर उनकी खुझबू है और मेरी खुझबू है वो खुझबू मेरे से जादा नहीं है, कम नहीं है वो खुश्बू फैला नहीं हम सब आए शेर करने आए पैसा है पर शेर करने वाला कोई नहीं तो क्या फाइदा घर है घर में कोई बुला के खाना नहीं खिलाए तो क्या फाइदा गर में किचन रहक है कोई फाइदा नहीं है शेर करने से ही हमारी जो हमको खुशी मिलते है इसलिए सर्विस सेवा सबसे हाइस्ट है कुछ मिलेगा बोलके करने का नहीं क्योंकि आपके बस अल्रेडी सब कुछ है क्या आपको कोई देगा आपके बस सब कुछ है कोई आपको respect दे सकता है importance देता है आप ही important हो आपके बस already है love क्यों हम love के लिए अपने husband और अच्छे कपड़े पहनो यह करो वो करो I am already beautiful आप सब बोलिए है I am beautiful I am love I am abundant Already हम है वो डूरने की जरूरत नहीं है अब डूरना बन कीजिए इसमें उसमें ये करे तो आएगा ये रिंग पहने तो आएगा ये क्रिस्टल लेख़े तो आएगा पत्री जी का पैर उनके चपल कितने बार खोग है वो चपल पकड़े तो उड़ जा जाएगी उसमें से हमको पहले उनके चपल की ख्याल करना पड़ता है उसमें डूरना बन कीजिए खुद में डूरन ये वो अल्रेडी है परारी तो है बस चाबी चाहिए हमारे पास जब ढूरना बंद करेंगे तो अपनी ध्यान अंदर जाएगा ना तूर तो दे दिया बस अपने श्वास के साथ रोगा और क्या इससे आसान और कुछ हो सकता है क्या? अरे इतना आसाने ये नहीं हो सकता, कुछ complicated ही होता तो सब के पास होगा ना फिर हमारा दिमाग चलाते है अगर इतना ही आसान है तो क्यों सब सब नहीं कर रहे है नहीं, नहीं, मुझे 10,000 पे करके उदर जाना है उदर कुछ है सीखने जो सब के पास नहीं है ये information तो freely आपके सामने दिया गया है हम नहीं देख पा रहे हैं क्योंकि हमारी third eye बंद है सच और जूट की परक नहीं कर पा रहे हम भागने में लग गया है ये आपकी गल्दी नहीं है society ऐसी हो गई अब हमारी जिम्मदारी है इसको बदलने की एक slave की जिंदगी से बाहर आने की मैं खटिन word यूज कर रही हूँ क्योंकि हम slave बन गए आसादित्यों मिल गए पर अभी भी उस mindset से बाहर नहीं आए दूसरी country भी जाओ Canada गए सब जगा गए वहाँ पर भी बस काम करना है ये करना है कहीं भी हो आप कोई भी country में हो खुशी country में नहीं है खुशी अंदर है ये simple सी बात हमको समझना है आप एक crystal लो एक astrologer जोतिश के पास जाओ कुछ भी करो अगर आपके अंदर आप आत्म विश्वास नहीं है आप नहीं जानते हो कि आप भगवान हो तो वो सब बेकार है वो भी dependency है एक दरख हम बोले अभी भगवान मत करो मत जाओ अभी जोतिश के पास जाएंगे एक साइकिक के पास जाएंगे क्यों वाइड डिपेंडेंसी सारे सिधी सारे पावर्स आपके अंदर है अगर आप एक्टिवेट करना चाहो तो आप एक्टिवेट हो जाएगा बस आपकी एक संकल्प चाहिए हाँ मुझे ये experience करना है वो चाहना गलत नहीं है, desire कभी गलत नहीं है मुझे बड़ा घर चाहना, पैसा चाहना गलत बात नहीं है ये company, PNC channel को पैसा चाहिए वो गलत बात नहीं है पर intention, कहां से वो desire आया fear से आया या प्यार से आया sharing, service mind से आया किस, कहां से वो desire आया वो आप देखिए intention कहां से आया चाहना कभी गलत नहीं है desire चाहिए एक desire नहीं तो कभी हम बुद्ध नहीं बनेंगे एक desire नहीं है मैं enlighten होंगा, कभी वो नहीं है तो कभी ये लोग Mexico से नहीं आयेंगे तो desire होना बहुत ही ज़रूरी है वो passion, राम बाबू जी को desire नहीं है कि मुंबाए को एक पिरमिट जगत बनाना है तो कभी वो मचली पड़न से आते ही नहीं वो passion के साथ महेची को एक लाप्स आज हमको आपका बहुत निस्किया है थैंक यू आने के लिए तो desire बहुत ज़रूरी है हमको बोला गया कि desire मत रखो ये मत रखो desire नहीं तो हम बुद्ध के से बनेगे एक पिरमिट के से आएगा वो desire देगे ध्यान जगत चाहिए वो एक desire है अंदर पर कहां से आ रहा है service to self service to others दो चीज़ है service to self अपने लिए करना service to others दूसरों के लिए करना किस भाव से आए service मक्सद से आया intention, संकल्प एक business चुरू कर रहा हूँ संकल्प क्या है पैसा बनाना है या ये चीज से किसी और का अच्छा होगा वो service mindset है अब पैसा बनाने के लिए business करोगे ते बस भावते ही रहोगे पैसा तो भावता ही रहेगा वो energy है, flow है पर एक service mindset है हाँ ये करने से, एक zoom बनाने से, लोग connect हो सकते है उस mindset अगर हम बनाए तो वो abundant mindset है तो हम connect हो जाते है lack mindset है कि पैसा नहीं पैसा बनाना है तो abundant mindset, lack mindset एक बार हम abundant और lack में नहीं जी सकते हैं एक शण में एदर हम abundant है या lack है abundant mindset से जब हम इसलिए confusion होता है spiritual लोगों को क्या confusion होता है पैसा बहुत बुरा है पैसों से real friends नहीं मिलते पर पैसा तो चाहिए पैसे के बिना ये function कैसे होगा banner लगाना है ये pyramids लगाना है वो जो brochures create करें उसको print करवाना है पैसा तो लगेगा haul book करना है इसको पैसा देना है पैसी बुरी बात है पैसा भी चाहिए ये दोनों believe के साथ हम कैसे manifest करेंगे क्योंकि हमारी जो बास्तविता है reality है ये हमारा reflection है हम जो सोचते हैं believe करते हैं हम जो बात करते हैं वो ही project हो रहा है अगर कुछ आपको पसंद नहीं आया आपके life में कुछ भी हो body हो, health हो career हो, relationships हो वो पसंद नहीं तो इसको change नहीं करना अंदर, अंदर change करना है तो बाहर अपने आप change हो जाएगा क्यूंकि आपकी life एक mirror है जैसे आप अंदर से change होते हैं आपकी energy shift होती है वैसी आप project करते हो so abundance का मतलब यह है कि जब वो creative energy आती है हमारे life में वो खिड़की खोल देते है दर्वाजा खोल देते है जैसे water आती है उसमें आप orange tree डालो, lemon tree डालो कुछ और डालो, सब उगेगा कुछ भी डालो आप पर हम वो orange tree को abundance आज़े, इसके पास orange tree मतलब यह abundant है इसके पास गाड़ी है इसके पास यह है हम उसको देख रहे है पर पहली बात तो आप हापा को आने देजिए बस चुटकी में हो जाएगा बस अपने श्वास के साथ रहना है energy अपने आप आ जाएगे वो abundance के साथ रहेंगे जब abundance के साथ हम कुछ create करते हैं तो डर नहीं है क्योंकि वो कभी lack, limited है ही नहीं अगर यह गया तो दूसरा आएगा मेरा divorce हुआ तो क्या हुआ इसका मतलब यह नहीं कि मैं failure से डरने लगते है अरे यार fail हो गया तो क्या होगा दुनिया क्या कहेगी मैं मर भी जाओं कि अब fail नहीं होना shame, shame इसको shame कहते है shame नहीं चाहिए पर मैं मर जाओं पर shame नहीं चाहिए इतना हमने अपने यह failure को failure ने तो एक बच्चा चलेगा क्या गिरेगा चलेगा गिरेगा उठेगा अरे गिरेगा तो हम कहते हैं कि अरे बच्चा गिर गया अभी क्या गरे अभी क्या गरे अरे it's okay गिरो भई और गिरो उठेगा हमको पता है वह उठेगा डरने लग गए शरीर के साथ identify करने लग गए हम हम शरीर है ये तो बूली नहीं है ये तो बूली गए हम मर गए तो क्या क्या हुआ कुछ नहीं हुआ ए ड्रेस छोड़के दूसरा ड्रेस ready है उदर पैसे देने की भी जरूरत नहीं है ready है ड्रेस ले लो पैनो हो गया फिर experience करो क्या tragedy कहा है इदर suffering कहा है कोई tragedy नहीं है कोई suffering नहीं है लोग मर रहे है ये हो रहा है ये हो रहा है पर ही हम मैं इदर आखे बंग करके कैसे मैं जी सकता हूँ ये question आता है बहुत लोग भूके हैं उनको खाना देना है आखे बंग करके कैसे मैं जी जी हूँगा क्या आप बोल रहे हो जब खाना अभी दिया तो फिर शामको भूक लग जाए जब हम ये knowledge share करेंगे कि आप खुद की life creator हो ये जब हम देंगे तो अपना life वो खुद create करेगा अपने आपको abundance में ले आएगा क्योंकि वो जान जाता है कि मैं create कर सकता हूँ इसे लिए knowledge is power इसको share ये highest service है ध्यान प्रचार करना highest service बस मैं जानता हूँ घर में करता हूँ चलो अच्छा है नहीं अगर आप सत्य जानते हैं तो सत्य को share करना हमारी धरम है हमारी duty है मैं ऐसे ही सोचती थी पर मुझे अभी ऐसास हो गया कि मैं अगर हम सत्य जानते हैं तो जाना है रोट पे जाना है बताना है सब को भैं रोना बन कर क्या रो रहे हो किसलिए रो रहे हो कहां जा रहे हूं, टेंपल जाके क्या रोने का बैक क्यूं कर रहे हो उठो और अपने खुद का रक्षक बनो अपने खुद को बदलो, अपने खुद को समझो कोई आके कहेगा कि डाइबेटेस है एक चीज मैं बताना चाते हूं ध्यान से कुछ लाब नहीं है मतला, अरे मैडम मेरे पैरों में एक दड़्द है ध्यान से चला जाएगा? वैं प्वेशन आता है ध्यान से जाएगा? तो मैं करूंगा लाब के लिए कुछ एगें गो टू दे रूट माइंसेट कुछ पाने, कुछ मिलेगा हम करेंगे नहीं आपके पास सब कुछ है ये बोडी हमारी मिराकलिस है अपने आप हील हो जाएगी जब हमारी सोच बदलेगी तो ये जो आप देख रहे हो ये जो लोगो है इदर wisdom, energy, consciousness तीन है उसके एहमियत समझाती हो आज आपको wisdom, energy, consciousness जब हम ध्यान करते हैं हमारी उर्जा बढ़ती है energy बढ़ती है तो हमारी consciousness बढ़ती है हमारी wisdom बढ़ती है जब हमारी wisdom बढ़ती है मतलब जब हम books बढ़ते है knowledge बढ़ती है तो हमारी consciousness बढ़ती है हमारी energy बढ़ती है जब हमारी सोच बदलती है जब हम ये जानते हैं सत्य कि मैं शरीर नहीं हूँ मैं खुद भगवान हूँ मैं अपनी life को खुद create कर सकता है जब हम ये सत्य जानते है तो ये सत्य हमारी life में reflect होता है तब हमारी उर्जा बढ़ती है consciousness बढ़ती है ये तीनों एक ही है information, consciousness और energy इसे लिए हमारे लोगों में एक भी चीज ऐसे नहीं डाला पत्री जी ने बहुत सोच समझ के डाला है अगर आप ये emblem को समझ हो तो सत्य को समझ लिया इतनी powerful है ये emblem बुदर बुख है उपर चक्रा कलर से हमारे चक्रा हमारी त्रोट चक्रा को clear किया तो सत्य बोलेंगे ये गलत है सत्य बोलो त्रोट चक्रा अपने आप clear हो जाएगा मेरे अंदर बहुत ब्लॉक्स है मैडम मैं क्या करूँ अरे उठो ध्यान करो अप्लाइ करो जो आप सीख रहे हो तो सारे ब्लॉक्स अपने आप चले जाएगा मैंने जो कहा मेरी स्टोरी मेरे माइग्रेन से ये है जब मैं अपने आपको स्वीकार कर लिया जब मैं ठीके मैं जो भी हूँ मैं बस अब मुझे कोई मास्क नहीं लगा न मैं बस ऐसे ही बाद में निडर होके बाद करूँ जब मैंने ये ठान लिया तो पूरी थाइरोइड, माइग्रेन सब अपने आप चला गया कोई डाबले नहीं लिया उसके बाद अप इसको हील करने के लिए भागो मत, अपने आपनी सोच पर आप ध्यान दो ये शरीर अपने आप हील हो जाएगा कुछ मिलेगा करेंगे, क्योंकि हम कुछ मिलेगा बोलके अगर हम ध्यान में आये तो आप ये बिलीब कर रहे हो कि आपके आप इनक नहीं हो, आपके पास नहीं है आपके पास सब कुछ है तो क्यों आप किसी चीज पाने के लिए ध्यान कर रहे हो आपके पास सब कुछ है, ध्यान कुछ देगा नहीं, आपके पास ही है वह ध्यान पर चाबी है, गाड़ी की बस वो सब अक्टिवेट हो जाएंगे कोई है कुछ पाने के लिए ध्यान कर रहा है अभी है कोई इदर पैसा चाहिए हील होना है मुझे शादी करना है कुछ पाने के लिए हम जान नहीं करते हमारे पास सब कुछ है हम इंपोर्टेंट है हम अमारी खुश्बू को फैलाने इदर आए हम अमारी जिंदे के हमारी लाइफ को हम खुछ चुने है अगर गोविंदा कुली नंबर वन बन गया तो वो हीरो नहीं है क्या है ना वो कोई अमीर आदमी का बेटा ही बनना है क्या पूली भी बन गया तो हीरो ही है तो हम क्यूं नहीं सोच रहे हैं सा हम खुद हीरो है हीरोईन है जो भी हमारी स्टोरी है जब हम अपने आप पे बिलीव करते हैं जब हम ये जानेंगे, हम important है, हाँ मैं हूँ, सब हमारा story, movie बन जाएगे और हम hero बन जाएगे, कब तक supporting actor बनोगे आप? कब तक बनोगे आप? अपने life में किसी और को hero कब तक बनाओगे? खुद का heroine, ma'am, खुद का heroine कब बनोगे आप? खुद की story आप कब कहोगे? खुद की book हम कब लिखेंगे? सब का book पड़ेंगे, पर खुद का book भी लिखना है हमको. खुद की story शेयर करना है. Only empowering बाते करना है. दो तरीके के बाते होते, empowering और disempowering. Disempowering मतलब जो भी आपको डर पैदा हो, dependency पैदा हो, fear पैदा हो, lack पैदा हो, disempowering है. जो भी बाते आपको empower करो, confidence में आए, आपको साथ love share करे, वो empowering है. हम सिर्फ empowering बाते करें, हम सिर्फ यही करेंगे, मैं अपने आपको heal करूँगा. यह नहीं कि आरे यार मेरे पास insurance नहीं है, कैसे होगा? बहुत महेंगा हो गया, यह बाते जरूरी ही नहीं है, क्यों बात करना? हमारी choice है, हम क्या बात करेंगे, क्या सोचेंगे, क्या conversation है, कोई आके आपके साथ बैठे हैं, बात कर रहे हैं, तो बोलो, नहीं करना मुझे, चलो बोलो, PMC on कर दो, देखो, मैं तो यही करती हूँ, एक बुक लेके जाती हूँ, अगर कुछ भी conversation ऐसा हो, start हुआ, diabetes है यार, यह अभी COVID है, यह क्या करना है, कैसे करना है, चलो यह बुक ले लो, अरे यह बुक ले लो, देखा, मैं बुक पढ़ने लग जाती हूँ, तो देखते हैं, फिर conversation change हो जाएगा, अरे क्या पढ़ रही हो, change the conversation, आप उस पे participant करो ही मत, क्यों करना है, अब selfish बनो अपनी उर्जा के साथ, मनी के साथ तो हम ऐसे कितना, अरे इदर ने, उदर ने, ये महिंगा ने, पर energy तो बागते ही चले जाते हैं, हर relationship में, और रोते रते हैं, उर्जा नहीं है, बहुत tired हूँ, stress हूँ, अब खुद create करो, खुद रो, happiness is an inside job, हम किसी को खुश नहीं कर सकते, किसी को दुख ही नहीं कर सकते, वो हमारी choice है, free will है, हम क्या choose कर सकते, ये हमारे पास शक्ति है, हम कौन से, मैं prison में भी बैठ सकती हूँ, गांदी जी ने book लिखा है, वो क्या कर सकते हैं, उनके पास choice था, हम घर बैठे बैठे भी prison जैसा feel कर सकते हैं, कर सकते हैं कि ने, राइट मैडम, नावदीद मैडम, तो घर, prison, अपनी external effect नहीं करता, अपना internal कैसा है, उस पे हमें ध्यान देना है, तो एक ही, एक ही मार्ग है, एक ही सत्या है, वो है आना पाना सति, श्वास पे ध्यान, वो हो गया, आप जो भी करो, आप crystal से काम करो, कुछ भी करो, वो सब technology है, tools है, जैसे मैंने भारती मैं, भारती मैं से कल बात किये, वो आप शेयर करोगे, कोई आके ये technology, सारे tools है, बहुत सारा spiritual technology है, जैसे हमें, अगर number calculate करना है, तो computer आ गया, calculator आ गया, ये सारे tools है, पर हम कर सकते हैं, हमको पता है, वो computer के बिना हम calculate नहीं कर पाते क्या, कर पाते हैं, पर tools आ गया, advancement technology, वैसे ही technology, spiritual technology भी है, pyramid energy, आप जो कह रहें, ये technology है, advanced technology, spiritual technology, अगर इसके साथ हम ध्यान जोड़े, तो amplify हो जाएगा, पर इसके बिना ध्यान नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है, हम spiritual technology को लेकर आ रहे हैं, कि ये tools है, आसान करो, उर्जा को जल्दी से बढ़ाएंगे, crystal देखेंगे, ये abundant का crystal है, इसके बिना मेरा business तो नहीं चलेगा, और आगे बढ़ेगे, ये तभी चलेगी जब आप खुद समझोगे कि आप भगवान हो, आप खुद creator हो, ये पहन के कोई फाइदा नहीं है, ये तभी एक्टिवेट होगा जब ये ध्यानी के हाथ में जाएगा, पहले ध्यानी बनना है, उसके बाद सब technology समझ में आएगा आपको, कोई सीखने की ज़रूरती नहीं है, आप खुद को समझ में आ जाएगा, क्यूंकि information आपके अंदर है, हम कोई सिखाने नहीं आए, आप सच जानते हो, अब सभी जानते हो, जब आप देखोगे तो सच पैचान जाओगे, सच है freedom, हर एक प्राणी को जीने का हक, हर एक प्राणी, वो animal हो, bird हो, fish हो, सब को जीने का हक है, free will, हम क्या है, हम कौन है, वो सोचने का हक हमारे पास है, free will है, मुझे महेजी कहने की जरूरत नहीं है, कि परी बहुत अच्छा काम कर रही हो, वो validation के लिए हम बैठे नहीं रहे, काम नहीं करते, हाँ मैं जानती हूँ, पर कोई आज बोलेगा तो अच्छा ही लगेगा, पर उसके वज़े से मैं great नहीं हूँ, ध्यान, शाकाहार और pyramids, pyramids, जैसे Anthony ने बताया, Mexico में भी बहुत सारे pyramids, ऐसे पूरे विश्व में pyramids है, क्यूं बनाया pyramids? कोई कोन ने, कोई rectangle ने, कोई sphere ने, क्यूं पिरमिड ही बनाया? Ancestors ने, यह सोचने की बात है, पिरमिड से अगर हम heal हो जाएंगे, तो किसको नुकसान होगा? डॉक्टर और फार्मसेटिकल, है ना? ऐसा प्रील है अगर हम पिरमिड शक्ति के बारे में बात करेंगे, तो क्या होगा? पूरा फार्मसेटिकल डाउन हो जाएगा. Google अब जाओगे, how to heal myself, पहले वो दवाई बताएगा, फिर alternative बताएगा. उद्धर तर जाएंगे, ना, ये चलो, ये दवाई, ये डॉक्टर अच्छा है. आप खोलो अपनी थर्ड आई को, देखो सच. मेरी मा बात मत मानो, हमारी कोई भी किसी की बात मत मानो. खुद रिसर्च करो, सवाल पूछो, क्यूं करना है ये, क्यूं मानना है ये, be a scientist, spiritual scientist, ask questions, don't just follow, we are not followers, we are creators, we are not followers, we are creators, we create our own reality, we take risks. कोई security नहीं है, अगर security के लिए अब इदर आओ, तो आप wrong planet में आगए, इदर कोई security नहीं है. टेक रिस्ट, जंप, खुदो, चलो, जंप, you will be taken care of, मतलब आप, क्यूंकि आपके शरीर नहीं हो, क्या होगा, कुछ नहीं होगा, पत्री जी कहाँ गया, कहीं नहीं गया, कोई tragedy नहीं है हमारी जिल्दगी में, कोई suffering नहीं है, ध्यान करो, बात करो उनसे, सब कुछ कर सकते हैं, थैंक यू वेरी मच्छ, थैंक यू, मुझे ये, I am very grateful, Mumbai Spiritual Society के लिए, कि मुझे invite किया, और ये मंच दिया, I am truly honored, और ये मेरा pleasure कि ये सारी जो बाते आपके साथ share कर पाऊं, किया हैं